एक बार फिर दुनिया के दो शक्तिशाली नेता एक मंच पर मिलने वाले हैं। एक तरफ होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, दूसरी तरफ होंगे रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के निमंत्रण पर 22-23 अक्टूबर 2024 को रूस की यात्रा कर पर होने वाले हैं। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रूस की अध्यक्षता में कजान में आयोजित होने वाले सोलहवें BRICS शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। ये सोलहवां BRICS सम्मेलन होगा। BRICS summit में इस बार का विषय है सभी पक्षों के साथ ग्लोबल स्तर पर विकास और सुरक्षा के मुद्दे को मजबूत करना। देखिए, समिट के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई देशों के नेताओं के साथ द्विपक्षीय बातचीत कर सकते हैं। रूस इस साल BRICS की अध्यक्षता कर रहा है। अब BRICS में ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका जैसे देश शामिल हैं। Saudi Arab, Iran, Ethiopia, Egypt, Argentina और संयुक्त अरब अमीरात यूएई इसके नए सदस्य हैं। इजराइल और ईरान के बीच बढ़ रहे तनाव और लेबनान में हिजबुल्लाह और हमास चीफ के मारे जाने के बाद वेस्ट एशिया में युद्ध के हालात हैं। रूस में ही PM Modi के साथ सऊदी अरब, ईरान, यूएई, इजिप्ट के राष्ट्राध्यक्ष भी मौजूद रहेंगे। कहा तो यह भी जा रहा है कि मुस्लिम देशों को PM Modi से आस है कि वो इजराइल को समझाएं, क्योंकि इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने लेबनान हमले के बाद कहा है कि बुराई को बड़ा झटका लगा है, लेकिन उनका मिशन अभी पूरा नहीं हुआ है। इसका मतलब यह समझा जा सकता है कि अभी ईरान के साथ जंग बाकी है, क्योंकि अमेरिका के लिए ईरान उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। और अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति जॉर्ज बुश जूनियर ने axis of evil phase phrase का इस्तेमाल किया था। एक्सिस ऑफ ईविल में ईरान, इराक के साथ नॉर्थ कोरिया शामिल था। बुश ने इस तिकड़ी को तोड़ने की बात कही थी। इसलिए इस बार BRICS summit में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी काफी अहम है और अमेरिका चीन की इस समिट पर नजरें टिकी हैं, क्योंकि इस साल ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ना दूसरी रूस यात्रा है। इसी साल अभी आपको याद होगा जुलाई में PM Modi रूस गए थे, जहां उन्हें रूस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Order of Saint Andrew the Apostle से सम्मानित किया गया था। इस पर PM Modi ने पुतिन को धन्यवाद भी दिया था। उन्होंने कहा था कि ये 140 करोड़ भारतीयों का सम्मान है। अब आप सोच कर देखिए कि एक समय था जब अमेरिका और यूरोप राष्ट्रीय मंचों पर भारत के विरोधियों का साथ देते थे और सोवियत रूस दिल्ली के दोस्त के तौर पर मजबूती से खड़ा रहता था। लेकिन अब वर्ल्ड ऑर्डर कैसे ये बदला है ना, ये वाकई समझ में आ रहा है। जब रूस यूक्रेन युद्ध की शुरुआत हुई तो अमेरिका और यूरोपीय प्रतिबंधों के कारण रूस ने पश्चिमी ब्लॉक के बाहर के देशों के लिए कीमत में काफी कमी कर दी थी। इसका फायदा भारत ने उठाया और 40% कम कीमत पर रूस से तेल आयात किए जाने लगा। इसके, इससे भारत को काफी फायदा हुआ। ये देखकर यूरोपीय देशों ने भारत को ऐसा ना करने की नसीहत भी थी, थी, याद है आपको। लेकिन तब विदेश मंत्री एस जयशंकर ने यूरोप के मंच से पश्चिमी एशिया को सीधा मैसेज दिया था कि भारत के रूस के साथ रिश्ते कैसे हों, ये सिर्फ भारत तय करेगा। भारत के इस अंदाज को देखकर अमेरिका और दूसरे पश्चिमी देश बैकफुट पर थे।